अगर हम लोग उत्तर प्रदेश की राजनीति की बात करें और उत्तर प्रदेश में दलित नेताओं की बात करें तो आप देखते हैं कि उनमें एक हैं chandrashekhar azad. इन्हें लोग प्यार से रावण भी बुलाते हैं और आप देखिए आजकल देश भर में ये चर्चा में बने रहते हैं। और आप लोगों को ये जान के हैरानी होगी कि 2000 कब की बात है, ये बात है आप देखेंगे 2021 की। उन्हें टाइम पत्रिका की 100 उभरते हुए नेताओं जो भविष्य को आकार दे रहे हैं कि वार्षिक सूची में भी शामिल किया गया था और दुनिया भर में चर्चा में बने रहते हैं। इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। और उत्तर प्रदेश की अगर आप लोग देखना चाहें तो देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप लोगों को ये उत्तर प्रदेश देखने को मिलेगा। लखनऊ इसकी राजधानी है और आप देखेंगे कि इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और दिल्ली से लगती है। विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में आपको 80 सीटें देखने को मिलेंगी। अगर हम लोग chandrashekhar azad के जन्म की बात करें तो 3 दिसंबर 1986 को सहारनपुर उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। उनके पिता का नाम गोवर्धन दास, जो एक सरकारी स्कूल के सेवानिवृत्त प्रिंसिपल हैं, और उनकी माता का नाम कमलेश देवी और उनके दो भाई हैं, बड़े भाई का नाम भगत सिंह और छोटे भाई का नाम कमल किशोर है। और अभी ये शादीशुदा नहीं है, काफी इनके बारे में सर्च भी होता रहता है। और इनकी अगर हम लोग शिक्षा की बात करें तो डीएवी पीजी कॉलेज देहरादून से इन्होंने कानून में स्नातक किया हुआ है। और chandrashekhar azad हिंदू धर्म का पालन करते हैं और अनुसूचित जात, अनुसूचित जाति श्रेणी से आते हैं। जाटव आप लोग देखते हैं ना, अहिरवार देखते हैं ना, उसी समाज से, उसी जाति से ये संबंध रखते हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक आप देखिए सबसे पहले जिस कारण से चर्चा में आए थे chandrashekhar azad ravan पहली बार चर्चा में तब आए जब उन्होंने अपने गांव में प्रवेश द्वार पर एक बोर्ड लगाया और जिस पर लिखा था Dhadkauli welcome you the great Chamars. Ravan के इस कदम से गांव के दलित और ठाकुरों के बीच तनाव पैदा हो गया था और अपने इस कदम के कारण चंद्रशेखर ने सोशल मीडिया पर काफी सुर्खियां बटोरी और लोग इनको जानने लगे। और आप देखते होंगे कि कहीं भी देश भर में कहीं भी कोई भी दलित के साथ या आप देखिए निचले तबके के साथ कोई घटना होती है, सबसे पहले आप लोग देखते होंगे chandrashekhar azad वहां पहुंचते हैं, तो इसलिए भी लोग इन्हें जानते हैं। और आप देखते हैं कि यही तो राजनीति होती है, यही राजनीति में ऊपर जाने का एक कदम होता है कि कहीं भी कुछ हो रहा है अपने समाज के साथ, लोगों के साथ, वहां पहुंच जाइए आप लोग।
आपके पास कुछ है या नहीं देने के लिए वो मायने नहीं रखता है, इसी से आप लोकप्रिय होने लगते हैं, लोग आप पर भरोसा करने लगते हैं। अगर हम लोग राजनीतिक कैरियर की बात करें तो आजाद ने खुद दलित नेता के रूप में स्थापित किया। वह अपनी शैली के लिए जाने जाते हैं। साल 2015 में उन्होंने सतीश कुमार और विनय रतन सिंह के साथ भीम आर्मी की स्थापना की। भीम आर्मी दलितों के लिए काम करने वाली संस्था है। यह पश्चिमी उत्तर प्रदेश में दलितों के लिए मुफ्त स्कूल भी चलाता है। 15 मार्च 2020 को उन्होंने आजाद समाज पार्टी की स्थापना की थी। और आप देखते हैं कि 2020 के विधानसभा चुनाव बिहार में जो हुए थे उसमें इन्होंने, आप देखते हैं कि जो पप्पू यादव हैं जन अधिकार पार्टी, उसके साथ गठबंधन भी किया था, लेकिन इन्हें खास सफलता नहीं मिली थी। 2022 के उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में इन्होंने योगी आदित्यनाथ के खिलाफ गोरखपुर शहरी सीट पर चुनाव लड़ा था, लेकिन वह हार गए थे, चौथे स्थान पर आए थे 7,543 वोटों के साथ। ठीक है, अब आप देखिए इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद हैं, इन विवादों को आप लोग जान लीजिए। पहले आप देखते हैं सहारनपुर पुलिस ने 11 मई 2017 को सहारनपुर में कथित रूप से हिंसक विरोध प्रदर्शन के आरोप में उनके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की थी। और आप देखिए इलाहाबाद उच्च न्यायालय द्वारा उनके खिलाफ सभी आरोपों को हटाने के बाद उन्हें सुरक्षा अधिनियम राष्ट्रीय के तहत एनएसए के तहत मामला दर्ज किया गया था। चंद्रशेखर को पिछले साल 9 जून को हिमाचल प्रदेश के डलहौजी में यूपी पुलिस के ने छिपने के बाद गिरफ्तार किया था और 1 नवंबर 2018 को 15 महीने जेल में रहने के बाद यूपी सरकार ने उन्हें रिहा कर दिया था। यही आप देखते हैं इनका संघर्ष देखा जाता है। 21 दिसंबर 2019 को उन्हें फिर से गिरफ्तार किया गया। पुरानी दिल्ली के दरिया दरियागंज में सीएए विरोधी हिंसा के साथ तिहाड़ जेल में रखा गया। हालांकि 15 जनवरी 2020 को तीस हजारी कोर्ट ने भीम सेना के प्रमुख chandrashekhar azad को जमानत दे दी थी और अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश का, कामी लाउन ने आजाद को राहत देते हुए कुछ शर्तें लगाई। जज ने पच्चीस हजार रुपये की जमानत देकर आजाद को राहत दी और इन उन्हें इस शर्त पर जमानत दी गई कि वह दिल्ली में आगामी चुनाव के कारण अगले चार सप्ताह तक दिल्ली में निवास या विरोध नहीं करेंगे। अदालत ने यह भी कहा कि chandrashekhar azad को शाहीन बाग धरना स्थल पर जाने की अनुमति नहीं होगी। उस समय chandrashekhar azad ने रावण नाम पर भी अपना खुलकर बात कही है और उन्होंने कहा कि उनके पिता ने उनका नाम चंद्रशेखर, भाई का नाम भगत सिंह रखा था, लेकिन योगी सरकार ने झूठे मुकदमे में फंसाकर अपराधी बना दिया। उन्होंने कहा कि नाम से कुछ नहीं होता है, ये जरूरी नहीं कि जिनका नाम योगी हो, नाम योगी हो उनकी प्रवृत्ति साधु संत वाली हो। अक्सर देखा गया है कि ऐसे नामों की प्रवृत्ति उसके ठीक उलट क्रूर होती है। ठीक उसी तरह मेरे नाम और मेरे काम में भी दोनों अलग हैं, इसलिए नाम से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये शॉर्ट कहानी आप देखेंगे किसकी किसकी कहानी है, ये आप देखते हैं chandrashekhar azad की।
इन्हें आप लोग क्या कहते हैं प्यार से? रावण भी लोग इन्हें बुलाते हैं। चमार जाति देखते हैं ना, अनुसूचित जनजाति में, अनुसूचित जाति में, अनुसूचित जनजाति नहीं, अनुसूचित जाति में, तो उसी में आप लोग इन्हें देखते हैं। इनकी पार्टी का नाम है आजाद समाज पार्टी, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। दलित कार्यकर्ता हैं, वकील हैं, राजनीतिज्ञ हैं। और आप देखिए 2019 में इन्होंने अपने नाम के आगे से रावण हटा दिया है, ये भी याद रखिएगा।